तो क्या हाल है मेरे भाइयों के? सब बढ़िया है ना? एक सवाल है आपका जो मैं अपने कमेंट्स में काफ़ी टाइम से नोटिस कर रहा हूँ। Instagram पे भी मुझे काफ़ी मैसेज आते हैं कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के बजट में आपको बेस्ट फ़ोन चाहिए होता है, जिसमें कैमरा अच्छा हो, डिस्प्ले अच्छी हो, बैटरी बढ़िया हो, परफॉर्मेंस भी बढ़िया हो, मतलब सब कुछ बढ़िया चाहिए बीस हज़ार रुपये के अंदर। तो देखो, सब कुछ बढ़िया तो नहीं मिल सकता, कहीं ना कहीं किसी फ़ोन में कुछ ना कुछ कमी होती है, लेकिन तीन फ़ोन्स ऐसे हैं और अपनी प्रायोरिटीज़ को अगर ध्यान में रखोगे तो इन तीनों में से शायद आपको कोई ना कोई एक फ़ोन तो पसंद आ ही जाएगा। और उन्हीं फ़ोन्स के बारे में मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ और शायद आपको ये वीडियो हेल्पफुल भी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो आप। 5000 लाइक्स का आपको टारगेट दे रहा हूँ, तो दिखा दो अपनी ताकत, कर दो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके भाई को सपोर्ट भी कर दिया करो। गाइस, पहला फ़ोन जो मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ ये थोड़ा सा पुराना है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये फ़ोन आज भी वैल्यू फॉर मनी है। और मैं बात करूँ Redmi Note 10 Pro Max की, मुझे पता है कि Mi 11 Lite भी लॉन्च हो गया है और इससे रिलेटेड मुझे कमेंट्स भी आ रहे थे कि इसका कैमरा कंपैरिजन आपको देखना है, तो बहुत जल्द मैं Mi 11 Lite के साथ कैमरा कंपैरिजन भी कर दूंगा। बट उस फ़ोन का ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है और मेरे according Redmi Note 10 Pro Max better value for money है। Mi 11 Lite पे ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर स्पेंड करना थोड़ा सा मुझे सेंस ठीक नहीं लगता। फ़ोन वो भी अच्छा है, बट क्या ज़रूरत है जब आपको ऑलमोस्ट सब कुछ इसी फ़ोन में मिल रहा है, ऑलमोस्ट सेम से स्पेक्स है। इस फ़ोन में स्नैपड्रैगन 732G processor मिलता है, तो प्रोसेसर पावरफुल है, लेकिन जो सॉफ्टवेयर है MIUI वो कुछ लोगों को पसंद आएगा, कुछ लोगों को पसंद नहीं आएगा। मुझे पर्सनली कुछ खास पसंद नहीं है MIUI। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस फ़ोन को परचेस कर रहे हो तो फ्यूचर में कई बार xiaomi के काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं जिनमें अपडेट्स आने के बाद कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं। और अगर मैं इसको कंपेयर करूँ जो स्टार्टिंग में जब मैंने इस फ़ोन को बाय किया था तो तब के एक्सपीरियंस और अब के एक्सपीरियंस में मैंने एक चीज़ नोटिस करी है। वैसे ये फ़ोन MIUI 12.5 पे फिलहाल रन कर रहा है, तो ये फ़ोन अब हीट होने लग गया थोड़ा सा। स्पेशली जब आधे से एक घंटा मैं गेमिंग करता हूँ तो टेम्परेचर 45 डिग्री से ज़्यादा चले जाता है, 47, 48 डिग्रीज तक चले जाता है एक घंटा गेमिंग करने के बाद। तो फ़ोन थोड़ा सा अब हीट होने लग गया है, पहले इतना हीट नहीं होता था। एक रीज़न ये भी है कि दिल्ली का टेम्परेचर आपको पता ही है कि इस टाइम पे कैसा है, तो थोड़े से फ़ोन तो सारे ही हीट होते हैं, बट you know जब आप बाहर होते हो सनलाइट में और थोड़ी सी पिक्चर्स कैप्चर कर लो तो कैमरा मॉड्यूल के पास से फ़ोन थोड़ा हीट हो जाता है, तो ये इस फ़ोन में कमी है। और MIUI का मैं आपको बता चुका हूँ कि फ्यूचर में हो सकता है कि अपडेट्स के बाद आपको थोड़े बहुत और बग्स देखने को मिले, लेकिन परफॉर्मेंस में आपको ऐसा ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, मतलब गेमिंग करते टाइम फ्रेम ड्रॉप्स नहीं होते हैं और डे टू डे लाइफ में फ़ोन ज़्यादा लैग नहीं करता। कभी कभी कोई ऐप आप जब ओपन करते हो तो वो थोड़ी सी स्लो ओपन होती है, बट ये बहुत रेयर आप नोटिस करोगे, एज सच परफॉर्मेंस वाइज दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा हीट हो रहा है कि ये दिक्कत है। और सेकंड प्रॉब्लम की अगर मैं बात करूं तो फ्रंट कैमरा इस फोन का काफ़ी एवरेज परफॉर्म करता है। पिक्चर्स में थोड़ी सी ओवर शार्पनिंग मैंने नोटिस करी है और जो स्किन टोन्स है वो देखने में नेचुरल नहीं लगती है, थोड़ी सी ओवर वाइटनिंग देखने को मिलती है। और ये सेम प्रॉब्लम जब आप फ्रंट कैमरा से वीडियोस रिकॉर्ड करोगे तब भी नोटिस करोगे कि स्किन टोन्स नेचुरल नहीं लगती हैं वीडियोस में।
और स्टेबल वीडियोस तो रिकॉर्ड कर सकते हो फ्रंट कैमरा से, रियर कैमरा से, और जो रियर कैमरा है वो एक्चुअली में अच्छा परफॉर्म करता है डे लाइट में भी और लो लाइट में भी। अगर मैं इस मतलब प्राइस सेगमेंट के बाकी फ़ोन से कंपेयर करूँ तो इस फ़ोन का कैमरा लो लाइट में एक्चुअली में अच्छा परफॉर्म कर लेता है, डिसेंट परफॉर्म करता है, पिक्चर्स में नॉइस कम होती है और डिटेल्स भी इनफ होती है, नाइट मोड काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। तो ये एक अच्छी बात है कि रेयर कैमरा अच्छा है, बट अगर आपको ज़्यादा सेल्फीज कैप्चर करना पसंद है तो ये फ़ोन शायद आपको पसंद नहीं आएगा। और एक चीज़ जो मुझे इस फ़ोन की काफ़ी अच्छी लगती है कि इस फ़ोन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। मतलब पच्चीस से तीस हज़ार रुपये के जो फ़ोन्स आते हैं उनकी भी बिल्ड क्वालिटी कुछ इस तरीके की होती है कि फ्रंट और बैक साइड पे ग्लास मिल जाता है, साइड का फ्रेम प्लास्टिक का है, तो ये हाथ में प्रीमियम फील होता है और फ़ोन ना काफ़ी स्लिम है तो कंफर्टेबल फील होता है हाथ में और वेट भी ज़्यादा नहीं है। तो ओवरऑल जो इन हैंड फील है वो काफ़ी अच्छी है। और जहाँ तक रही बात इस फ़ोन के बेंड होने की, तो काफ़ी टाइम अब हो गया मेरे पास और अब तक आप समझ गए होंगे कि मेरा फ़ोन बेंड नहीं हुआ है, तो आपका भी बेंड नहीं होगा। एक मेन रीज़न इस फ़ोन को रिकमेंड करने का ये भी है कि मुझे इस फ़ोन की डिस्प्ले बहुत अमेजिंग लगती है। फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले है और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। और जो प्रोसेसर है वो केपेबल है, रिफ्रेश रेट को काफ़ी हद तक हैंडल कर लेता है। बहुत हल्का सा कभी कभी सी आप जिटरीनेस नोटिस करोगे, अदर देन that बहुत स्मूथ है, मतलब ओवरऑल डिस्प्ले रिफ्रेश रेट ये इजीली हैंडल कर लेती है और एमोलेड डिस्प्ले है तो कलर्स काफ़ी वाइब्रेंट लगते हैं। और मतलब ये मेन रीज़न है कि मैं आपको ये फ़ोन रिकमेंड कर रहा हूँ। अगर मैं सेकंड फ़ोन की बात करूँ तो उस फ़ोन में प्रोसेसर सेम है, स्नैपड्रैगन 732G। मैं बात करूँ moto g60 की, और उस फ़ोन को रिकमेंड करने का मेन रीज़न है कि हार्डवेयर के साथ अच्छा सॉफ्टवेयर मिल जाए तो मतलब बहुत बढ़िया फील होता है। जो एक्सपीरियंस होता है ना एक कंज्यूमर का, वो काफ़ी एनहांस हो जाता है। और moto g60 की मुझे सबसे बढ़िया बात यही लगती है कि उसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाता है। मेरे जैसे पर्सन अगर जिसको MIUI और रियलमी UI नहीं पसंद ना, उनके लिए moto g60 एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा डिस्प्ले में, परफॉर्मेंस तो फ़ोन की बहुत बढ़िया है और moto g60 में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है, लेकिन जो डिस्प्ले है ना वो थोड़ी सी और ब्राइट होनी चाहिए थी। पीक ब्राइटनेस कम है तो आउटडोर विजिबिलिटी उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन परफॉर्मेंस को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, दिक्कत आपको उस फोन की बिल्ड क्वालिटी में आ सकती है कि moto g60 की थिकनेस थोड़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से फ़ोन थोड़ा मोटा, थोड़ा भारी भरकम सा फील होता है। तो अगर आपको स्लिम फ़ोन्स पसंद है तो आप उस फ़ोन को इग्नोर कर सकते हो। और बॉक्स में 20 वोट का चार्जर मिलता है तो फ़ोन चार्ज होने में टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगा देता है। एक प्रॉब्लम और है moto g60 में कि उसका फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा डे लाइट में तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं और इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन भी दी गई है, स्टेबल वीडियोस भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन लो लाइट में इमेज क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है moto g60 की। और ये बात मैंने रिव्यू में भी बताई थी। वैसे कैमरा कंपेरिजन और जो मैंने फ़ोन के रिव्यूज़ करे हैं उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उन वीडियोस को भी एक बार देख सकते हो। ओवरऑल moto g60 अच्छा फ़ोन है, बस ये जो दो तीन मैंने कमियां बताई हैं, अगर आपको ये ज़्यादा मैटर नहीं करती है, तो moto g60 भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। और जो लास्ट ऑप्शन है वो मैं आपको हाईली रिकमेंड तो नहीं करूंगा, बट let's say अगर आपको अपनी फैमिली में अपने पेरेंट्स को कोई फ़ोन देना है, पंद्रह से बीस हज़ार का आपका बजट है, तो पेरेंट्स के लिए आप samsung m42 purchase कर सकते हो। samsung m42 में आपको वन you आई मिल जाएगा, जो एक बहुत ही बढ़िया यूज़र इंटरफेस है। Samsung नॉक्स सिक्योरिटी मिल जाएगी, तो पेरेंट्स कई बार रैंडमली कुछ डाउनलोड कर लेते हैं अपने फ़ोन में, कोई गलत एप्लीकेशन भी डाउनलोड हो जाए तो थोड़ा सा एक सिक्योर फ़ोन मतलब अच्छा रहता है। सेकंड रीज़न ये है कि वन you आई काफ़ी क्लीन है, कोई फालतू की नोटिफिकेशंस आपको नहीं मिलेंगी, एड्स नहीं मिलेंगी, और एक फाइव जी फ़ोन है because उसमें जो प्रोसेसर है वो काफ़ी बढ़िया है। प्रोसेसर बढ़िया होने की वजह से ही मैं आपको samsung m42 recommend कर रहा हूँ, because Snapdragon 750G मिलता है और फ़ोन की परफॉर्मेंस एक्चुअली में काफ़ी अच्छी है। डिस्प्ले 720p HD plus है और ये एक मेन रीज़न है जिसकी वजह से मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि ये फ़ोन मैं आपको हाईली रिकमेंड नहीं करूँगा, बट I feel parents के लिए वो फ़ोन एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। और 720p display होने का एडवांटेज ये है कि फ़ोन बैटरी कम कंज्यूम करेगा और आपको मतलब बैटरी बैकअप बढ़िया मिल जाएगा। प्रॉब्लम बस ये है कि यार 720p तो 720p है, PPI कम होने की वजह से टेक्स्ट देखने में उतना शार्प नहीं लगता है as compare to any other phone जिसमें फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी डिस्प्ले एमोलेड है तो आपके पेरेंट्स को यूट्यूब वीडियोस वगैरह देखने में काफ़ी अच्छे कलर्स देखने को मिलेंगे, डीप ब्लैक्स देखने को मिलेंगे और ओवरऑल फ़ोन की परफॉर्मेंस बढ़िया है, यूजर इंटरफेस अच्छा है, कैमरा भी डिसेंट है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर लेता है। तो वो फ़ोन मतलब पेरेंट्स के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन जाता है। 5000 एम एच की बैटरी है और फ़ोन चार्ज होने में टाइम ज़्यादा लगाता है, 15 वोट का चार्जर है, तो ये एक कॉन है। बाकी एच डी प्लस डिस्प्ले तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, ये एक मेजर रीज़न है। आ, मतलब यार अगर samsung इस फ़ोन में मुझे ऐसा फील होता अगर full H D plus display दे देता ना तो ये xiaomi, Realme और मतलब कंपटीशन खत्म हो सकता था। थोड़ा सा प्राइस अगर एक दो हज़ार रुपये ज़्यादा भी रख देता samsung तो मतलब ये बहुत बढ़िया फ़ोन बन जाता। और तो गाइस मेरे अकॉर्डिंग ये तीन फ़ोन्स ऐसे हैं जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से कम के बजट में काफ़ी अच्छे ऑप्शंस हैं। और कुछ फ़ोन्स हैं जिनको मैंने इंक्लूड नहीं करा, जैसे iQOO Z3 हो गया और Mi 11 Lite हो गया। iQOO Z3 overall एक अच्छा फ़ोन है, बट उसमें कुछ ऐसा स्पेशल मुझे नहीं लगा कि मैं उसको आपको रिकमेंड करूँ। फन टच ओएस मिलता है, प्रोसेसर बढ़िया है, बट then वही मेरे को ऐसा लगा कि यार moto g60 बेटर रहेगा स्टॉक एंड्रॉइड के साथ, तो मैंने iQOO Z3 को इंक्लूड नहीं करा। एमोलेड डिस्प्ले भी उसमें नहीं थी तो उसे इग्नोर कर दिया। और Mi 11 Lite का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है इसलिए मैंने उसको भी इंक्लूड नहीं करा। और कैमरा कंपेरिजन iQOO Z3 का अगर देखना हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताना, मैं वो वीडियो भी अपलोड कर दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को शेयर भी कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.